ब्रेक के बाद आपका एक बर फिर से सुवागद है चलिए बात करते हो साजिश की जो सरकार के खिलाफ चल रही है अभी भाविकों को अपने जाल में फसाने के लिए नीजी स्कूल क्या कुछ नहीं करते हैं लोग लुभावने बादे सुवधाओं की एक लंबी फिहरिस्ट बहतर कल के सपने और जाने क्या क्या लेकिन फिर बें इनकी दाल ना गले तो ये वो सब कुछ करने को तयार रहते हैं जिनकी उमीद आपको ना होगी प्रदेश के चितोर करते हैं नीजी स्कूल से इंचालक सरकार के खिलाफ साजिश करते हैं नजर आ रहे हैं वे सब ही अभी भाविकों को ऐसे पर्चे बांट रहे हैं जिनमें सरकारी स्कूलों की जम कर बुराई की गई है आखिर क्या है पूरा मामला चलिए आपको इस रिपोर्ट में दिखाते हैं प्रदेश भर में सरकार जहां सरकारी सिक्षन व्यवस्था को सुधारने में लगी है तो वहीं चितारगर जिला मुख्याले पर लाव आपके बच्चों को इंसान बना दू शीर्शक से पर्चे बांट जा रहे हैं जी हैं जिसमें सरकारी विद्यालों को नितक्रिस्ट और गुणुवत्ता विहिन बताते हैं नीजे विद्यालों में बच्चों को प्रवेश दिलाने की अपील की गई है इन पर्चों पर किसे व्यक्ति का नाम नहीं है अपनी संस्ता को स्रेश्ट बताने और गुणुवत्ता युक्त बताने के लिए इस तरह के प्रचार किये जाना आम बात है लेकिन जिला मुख्याले पर सरकार के प्रवेशों सव कारिक्रम को विफल करने और अपनी कमाई के लिए नीजी विद्यालियों में प्रवेश बढ़ाने के उदेश्य से जो पर्चे बांटे जा रहे हैं वो नीजी स्कूलों के उदेश्यों से जुड़े और उनकी मानसिक्ता पर ही कई सवाल खड़े कर रहे हैं चलिए आपको वो पैंप्लेट्स ही दिखाते हैं जरा देखिए किस तरह से इसमें सरकार द्वारा चलाई जा रहे हैं सरकारी विद्यालियों पर सीधा निशाना साधा गया है इन पर्चों में नीजी और राजके विद्याले की सुविधाओं की तुलना की गई है जिसमें नीजी विद्यालियों में सुसजित विद्याले भवन अनुभविय ध्याप को द्वारा ध्यापन से लेकर 24 बिंदू दिये गए हैं जिसमें जियालतर बिंदूओं में सरकारी विद्यालियों में ये सभी सुविधाओं बताई ही नहीं गई सवाल ये है कि नीजे विद्याले को क्या हक है कि वे सरकारी विद्याले और सरकार को सरयाम गाली देकर सरकारी विद्याले को नितक्रिस्ट बताए हलांकि इन पर्चों पर नाम किसी का नहीं है लेकिन जब फर्स्ट इंडिया ने परताल की तो सामने आया कि ये नीजे स्कूल संचालकों की संस्था द्वारा चपवा कर बांटे गए हैं संस्था के अध्यक्ष का जो दावा है चलिए आपको गो भी सुनवाते हैं इस पेंपलेट के द्वारा तुलनात्मक अध्यन से बता रहे हैं इन सभी बातों को आम जत्नताओं को हम बार बार ये चीज बता कि ये करना चाहरे हैं कि सरकारी योजना सिर्फ प्रवलोबन के लिए हैं अगर ये सब के लिए होती तो प्राइवेट इसकूलों को भी बराबर उन चात्रों को अग देना जाता है जबकि लेटोप साइकल जो ये नहीं है और ये जो हम बात उठा रहे हैं इसमें हमारे पास प्रदेश इस्तर का सयोग है और हम इस बात को प्रदेश इस्तर से तक ले जाएंगे और शिक्सा मंत्री से अब से ये मांग करेंगे कि जित्ते भी उजना हैं हरानी की बात तो ये है कि बात बात पर प्रेस नोट जारी करने वाले और छोटे मोटे डापूटेशन के लिए विभागिये चक्कर लगाने वाले सिक्षक संग के नेताओं ने भी इन पर्चों को देखकर कोई प्रतिक्रिया नहीं थी जब इस मामले पर जानकारी चाहिए तो सिक्षक संग के नेताओं का कहना था कि ये गलत है ऐसे पर्चे बातने वालों के विरुद कारवाई की जानी चाहिए और जिरा सिक्षा धिकारी को इस सम्मंद में लिखे शिकायद भी की जाएगी लेकिन खब तक ये जवाब नहीं है उनके पास तो सरकार द्वारा चलाए जा रहे राजके विद्यालियों की गुरुवत्ता पर सवाल खड़ी करने वाले और सरकारी योचनाओं को प्रलोभन बताने वाले इन पर्चों के वित्रन के बारे में जब कारेवाहक जिला कालेक्टर सुरेश चंद्र का कहना है कि हमें इस बारे में जानकारी अभी तक मिली ही नहीं थी और सरकारी स्कूलों में सिक्षा गुणुवत्ता युक दी जाती है और कोई इस परकार का दुश्परचार करता है तो उसके विरुप निवा नुसार कारवाई की जाएगी इसकी जानकारी में तो हमारे ये बात आई नहीं है यह आप बता रहे हैं ज़िपरस को दिखवाते जांच कर वाते हैं एक और जहां सरकार सिक्षन विवस्था को सुधारने पर पूरा जोर दे रही है यहां तक कि खुद सिक्षा मंत्री वासो देव देवनानी तक इस मसले पर गंफीर नज़र आते हैं सिक्षकों को लक्ष देकर बच्चों को स्कूल तक लाने के प्रियाज भी किये जा रहे हैं तो वहीं सरकार की पोशाहार योजना स्कूटी योजना सहित पूरी सिक्षन विवस्था को नाकारा बता कर अपने सिर्फ कमाई को बढ़ाने के लिए पूरी सिक्षन विवस्ता के खिलाफी दुश्परचार करने वाले और ऐसे विद्याले संचालकों के विरुत सरकार को कारवाई करेगी या फिर पूरे मामले में धीला रवया दिखाकर सरकार की विवस्ता को खुले आप नाकारा बताने वाले इनमीजी स्कूलों के संचालकों को बढ़ावा देती रहेगी अब ये तो देखने वाली पात होगी फॉस्त इंडिया के लिए चित्तार गड़ से सुभाश बैरा के लिए पूर्ट सरकारी स्कूल का नाम आते ही सर्फ एक ये ख्याल आता है कि वहां की पढ़ाई अच्छी नहीं होती वहां पर जो विद्याले होता है स्कूल प्रांगन होता है वो अच्छा नहीं होता टीचर जो है वो गुनवत्ता पुन सिक्षा नहीं दे पाते लेकिन अब धीरे धीरे प्रदेश के सरकारी स्कूलों की जो दशा और दिशा है तो बदलती उधासर आ रही है एक खुद वासुदे दिर्नानी जो हैं सक्षा मंत्री वो यहाँ पर यह कहते हुए नजर आ जाते हैं कि हम पूरी कोशिश कर रहे हैं विद्यालियों से लेकर सि देखने को मिलता है लेकिन नीजी स्कूल जो है उनका कहना कुछ और ही है यही नहीं वो दुश परचार करते हुए भी नजर आ जाते हैं इससे भी वो पीछे नजर नहीं आते हैं लेकिन इस बार तो उन्होंने सरकार के खिलाफ एक साजिश ही रच डाली है सारी हादे ही प सुधाएं दिखाएं गई तो दूसरे तरफ जो राजके विधाले हैं उनके सुधाओं में सिर्फ कुछ नहीं लिखने के अलावा कुछ भी नहीं बताया गया तो यही प्रतेक चात्र को 18,950 फीस जो है वो सरकार द्वारा बता दी गई है और खुद की अगर फीस की बात क परे तो बेहत कम बताई गई है पूरे तरीके से नीजे स्कूल जो है वो सरकार पर निशाना लगाते हुए नजर आ रहे हैं सरकारी योजनाओं को खुखला और सिर्फ लोग लुभावने वादे बताते हुए नजर आ रहे हैं पूरे तरीके से वो वार करते हुए और साज परचे बांटे गए हैं तरकारी स्कूलों की पूरे तरीके से निंदा यहाँ पर की गई है कि वहाँ पर अच्छी सिक्षा नहीं दी जाती और नीजी स्कूलों में बहुत अच्छी सिक्षा जी जाती है हर एक अभिभावक को वो परचे बांटे गए है क्या कुछ कहना है इस मसेले पर जी बिल्कुल राजस्तान सरकार दोरा जो डोर टोर सरकारी विद्यालों में प्रदत्र सुविदा है और साथ कल्यांकर योजनाओं के बारे में जिस प्रकार से सगन अभियान चला करके नामां रहे हैं मैंने अभी उसका इन्होंने जो प्रकार बाटा है जी उसको वह क्लट करने कोशिज की कि आज मिटिंग्स में व्यक्त होएं कल इसके हम प्रकारी योजनाओं के प्रिकूल टिक्पनी आपकी तरफ से क्या एक्शन यहां पर लिया जाएगा यह गलत पर तो इसके ब कारें और एक्शन लेतों भी नजर आएंगे जांच कमीटी के बाद या बिल्कुल इसके कंप्लीट क्योंगे अगर सरकार के दर अब प्रदर सुहरां के वारा में भी मिठ्या तत्के प्रचारित किया जाते हैं समाज में तो गलत है और जीस ने भी सुगरा किये तो हम उसक चलिए बहुत बहुत शुक्रिया शांतिलाल जी तमाम जानकारी देने के लिए चलिए खास प्रोग्राम में फिलाल इतना ही लेकिन खबरों का सिलसिला लगाता जा रही है आप देखते रहे हैं पस्ट इंडिया नमस्कार हुआ ऑया है